दोस्तों DiGi IndiA में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में मैं आपको उन सभी तरीकों के बारे में बताऊंगा जिनके थ्रू आप Indian Army और Indian Navy as an officer join कर सकते हो, वो भी बिना किसी रिटन एग्जाम के, मात्र JEE Mains के स्कोर कार्ड के थ्रू। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना है आपने, Indian Navy और Indian Army समय समय पे ऐसी बहुत सारी वैकेंसीज जारी करती है जिसमें वो रिक्रूटमेंट करती है इंजीनियर्स के लिए, वो भी बिना किसी रिटन एग्जाम के, मात्र JEE Mains के स्कोर कार्ड के थ्रू। और इसमें बीटेक भी Indian Army और नेवी ही आपको कराएगी, इसमें किसी भी प्रकार का खर्चा आपसे नहीं लिया जाएगा, पूरा खर्चा Indian Army और नेवी के द्वारा उठाया जाएगा और आपको पहले बीटेक करवाई जाएगी, उसके बाद में आपको परमानेंट जॉब दी जाएगी as a officer Indian army और नेवी में। तो ये बहुत ही बड़ा मौका है जिसके बारे में बहुत ही कम लोगों को पता है। जो भी लोग JEE Mains फाइट करते हैं वो डायरेक्ट या तो आईआईटी में एडमिशन लेते हैं या फिर एनआईटी में एडमिशन लेते हैं, और जिनको इनमें एडमिशन नहीं मिलता है वो वापस से तैयारी करते हैं या फिर कोई और कॉलेज में एडमिशन लेते हैं, लेकिन इस तरफ बहुत ही कम लोगों का ध्यान जाता है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है। इस वीडियो में मैं आपको इन वैकेंसीज़ के बारे में, ये कब कब आती है, क्या क्या उनमें एलिजिबिलिटी होती है, साथ ही अगर रिटन एग्जाम नहीं होता है तो सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, ये सारी चीज़ें बताऊँगा। और एक और चीज़ मैं यहाँ पर आपको बता दूँ, बीटेक जब आपको करवाई जाती है तब आपसे कोई भी यहाँ पर पैसे नहीं लिए जाते हैं और साथ में सैलरी भी दी जाती है छप्पन हज़ार सौ रुपये पर मंथ। ये स्टाइपेंड आपको मिलता है बीटेक करने के दौरान। ठीक है, तो अब आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले एलिजिबिलिटी जानते हैं। तो सबसे पहले एलिजिबिलिटी कंडीशन है, JEE Mains का एग्ज़ाम आपने दिया हो, उसकी जो रैंक आपकी होगी कॉमन रैंक लिस्ट, उसके थ्रू ही आपको एसएसबी इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। इसलिए JEE Mains का एग्ज़ाम ज़रूरी है, वो अगर आपने दिया है तो उसके थ्रू आपको एसएसबी इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, पाँच लाख तक अगर आपकी रैंक है तो आप ये फॉर्म बिल्कुल भरिए, क्योंकि बहुत सारी कंडीशन में साढ़े सात लाख रैंक वाले स्टूडेंट्स का भी एसएसबी इंटरव्यू के लिए कॉल लेटर आया है, वो भी इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट हुए हैं। तो आप इसमें फॉर्म ज़रूर भरना। और साढ़े तीन या चार लाख के आसपास आपके रैंक है तो आप बिल्कुल सेफ जोन में हो, आपका जो कॉल लेटर है इंटरव्यू के लिए वो आना ही आना है, बिल्कुल सेफ जोन में हो। इसके अलावा यहाँ पे आपके जो ट्वेल्थ है उसमें पीसीएम में एग्रीगेट सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, ये एक और कंडीशन है। इसके अलावा आपकी जो एज है वो साढ़े सत्रह से साढ़े उन्नीस साल के बीच में होनी चाहिए। वो जिस दिन फॉर्म भर रहे हो उस दिन की बात नहीं है, ये आपकी एज कैलकुलेट की जाती है जिस दिन से आपका कोर्स शुरू होगा उस दिन से। जैसे आज फॉर्म आए हैं तो आपका कोर्स लगभग एक साल के बाद में स्टार्ट होगा, ठीक है। तो एक साल के बाद से आपकी जो एज है, जिस दिन से कोर्स स्टार्ट होता है उस दिन आपकी एज साढ़े सत्रह से साढ़े उन्नीस के बीच में होनी चाहिए। और साथ ही अनमेरिड मेल और फीमेल के लिए ये वैकेंसीज आती है। इस बार नेवी में फीमेल को अलाउ कर दिया गया है और आर्मी में भी आगे आने वाले एक दो साल में अलाउ कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इस साल जो नेवी का नोटिफिकेशन आया है उसमें ऑलरेडी फीमेल के लिए वैकेंसीज है। तो ये है एलिजिबिलिटी कंडीशंस, ये अगर आप फुलफिल करते हो, और ये बहुत सारी कॉमन एलिजिबिलिटी है, ये सभी फुलफिल करते हैं ट्वेल्थ पास करते ही, ठीक है। तो इसके थ्रू आप ज्वाइन कर सकते हो, इसके थ्रू फॉर्म भर सकते हो। अब फॉर्म कब कब आता है वो देख लीजिए। तो अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हो, Indian army है, उसमें Tes की वैकेंसी आती है टेक्निकल एंट्री स्कीम के नाम से, हर साल दो बार, ठीक है। तो हर साल दो आपके पास में मौके हैं Indian army ज्वाइन करने के, और हर साल Indian Navy में बीटेक कैडेट एंट्री स्कीम के नाम से फॉर्म आते हैं, और वो भी हर साल दो बार। तो दो और दो चार बार यहाँ पे फॉर्म आते हैं, चार मौके आपके पास में हैं एक साल में JEE Mains के स्कोर कार्ड के थ्रू Indian army और Indian Navy as a officer join करने का। इसमें आपको इंजीनियरिंग करवाई जाएगी Indian army और नेवी के द्वारा ही, free of cost, और साथ में सैलरी भी मिलेगी। सैलरी छप्पन हज़ार सौ रुपये बीटेक के दौरान मिलेगी, और उसके बाद में तो आपको पता ही है, आगे मैं बता देता हूँ। तो अब कुछ बेनिफिट्स मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या बेनिफिट्स है यहाँ पे इस तरह से Indian army और नेवी ज्वाइन करने का। सबसे पहले तो मात्र ट्वेल्थ पास यहाँ पे मांगा जाता है। ट्वेल्थ पास के बाद में आपको बीटेक करवाई जाएगी Indian army और नेवी के द्वारा ही। अगर आप बाहर से बीटेक करते हो तो उसका खर्चा आपके बहुत ज़्यादा आता है, उसके बाद में आप कोई प्राइवेट जॉब करते हो, लेकिन यहाँ पे सीधा आपको ट्वेल्थ के बाद में एसएसबी इंटरव्यू देना है और बीटेक आपको Indian army और नेवी ही कराएगी, और जो आपको डिग्री है वो जेएनयू से दी जाएगी, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी से, ठीक है, जेएनयू से दी जाएगी, जो कि बहुत ही रेपुटेटेड यूनिवर्सिटी है। और इसके बाद में जब आपकी बीटेक कंप्लीट हो जाएगी चार साल की, उसके बाद में आपको परमानेंट कमीशनिंग दी जाएगी आर्मी और नेवी में, दोनों में आपको परमानेंट कमीशनिंग दे दी जाएगी। और परमानेंट कमीशनिंग में आपको रैंक दी जाएगी। आर्मी में अगर आप हो तो आर्मी में स्टार्टिंग रैंक आपको दी जाती है लेफ्टिनेंट की, और नेवी में आपको रैंक दी जाती है सब लेफ्टिनेंट की। और इनकी स्टार्टिंग सैलरी की अगर बात करें तो एक लाख से ऊपर ही स्टार्टिंग सैलरी होती है दोनों की ही। और इसके अलावा बहुत सारे अदर बेनिफिट्स भी है, जैसे कि आपको मेडिकल फैसिलिटी मिलती है, एकोमोडेशन मिलता है, इसके अलावा कैंटीन फैसिलिटी मिलती है, और भी बहुत सारे अलाउंसेज मिलते हैं। अगर हाई एल्टीट्यूड एरिया में आपकी पोस्टिंग है तो अलग अलग अलाउंसेज होंगे, हार्ड एरिया में पोस्टिंग है तो उसके लिए अलग अलाउंसेज मिलते हैं। तो ये सारी फैसिलिटीज़ आपको मिलती है। और एज ए ऑफिसर आप Indian army और नेवी ज्वाइन करते हो, वो भी परमानेंट कमीशनिंग, तो आपको पेंशन का भी यहाँ पे लाभ मिलता है। तो बहुत सारे बेनिफिट्स यहाँ पे है जो कि मैंने आपको बताए हैं इस तरह से Indian army और नेवी ज्वाइन करने के लिए। और जो ज्वाइन करने का प्रोसेस मैं आपको बता देता हूँ क्या यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस रहता है। तो सबसे पहले आपको फॉर्म फिल करना है और फॉर्म की जानकारी आपको हमारे इसी चैनल पे मिल जाएगी। अभी भी फॉर्म आए हुए हैं दोनों ही वैकेंसी के लिए, और मैं आपको जैसे ही नोटिफिकेशन आता है उसकी जानकारी इसी चैनल पे दे देता हूं, और साथ ही फॉर्म कैसे भरना है वो भी बता देता हूं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ से आपको फॉर्म की जानकारी मिल जाएगी। सबसे पहले आपको फॉर्म भरना है, उसके बाद में आपकी शॉर्ट लिस्टिंग होगी एसएसबी इंटरव्यू की, फिर एसएसबी इंटरव्यू आपका होगा, और एसएसबी इंटरव्यू के लिए जो बेस्ट बुक्स है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, वहां से चेकआउट कर सकते हो। एसएसबी इंटरव्यू के बाद में आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट आती है, और मेरिट लिस्ट में अगर आपका नंबर आ गया है तो आप ज्वाइन करते हो Indian army या नेवी। उसमें सबसे पहले आपको बीटेक करवाई जाती है, और बीटेक के दौरान आपको छप्पन हज़ार सौ रुपये स्टाइपेंड मिलता है हर महीने।
फीस की बात तो दूर है, यहाँ पे आपको सैलरी भी दी जाएगी हर महीने छप्पन हज़ार सौ रुपये, ठीक है। ये चार साल तक होगा और चार साल के बाद में जैसे ही आपकी बीटेक कंप्लीट होगी आपको परमानेंट कमीशनिंग दे दी जाएगी एज ए ऑफिसर, ठीक है, Indian Army और नेवी में। तो ये बहुत ही अट्रैक्टिव वैकेंसी है, लेकिन बहुत ही कम लोगों का ध्यान इसकी तरफ जाता है और बहुत सारे ऐसे मौके हैं। ये देख लीजिए, चार बार यहाँ पे मौके आते हैं हर साल। इसके अलावा एनडीए का भी फॉर्म आता है, लेकिन उसमें रिटर्न एग्जाम होता है, उसमें भी बीटेक करवाई जाती है। ये और मैं आपको क्लियर कर दूं, एनडीए में भी बीटेक भी करवाई जाती है और कुछ लोगों को बीएससी करवाई जाती है। तो ये कोर्स एनडीए में करवाए जाते हैं और इसमें भी जेएनयू से ही डिग्री दी जाती है इंजीनियरिंग की। और साथ में एनडीए का फॉर्म भी हर साल दो बार आता है, लेकिन एनडीए का बस रिटर्न एग्जाम होता है। तो यहाँ पे टोटल मिला दिया जाए तो छः मौके आपके पास में है Indian Army, नेवी और एयरफोर्स ज्वाइन करने के as a officer, as a engineer, और वो भी मात्र ट्वेल्थ पास होने के बाद में। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, जिससे कि सभी स्टूडेंट्स तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे, क्योंकि JEE Mains क्रैक करने के बाद में लोग सिर्फ आईआईटी और एनआईटी की तरफ ही जाते हैं, इसकी तरफ जान बहुत कम लोगों का है। लेकिन ये भी बहुत ही अट्रैक्टिव जॉब है, ये भी बहुत ही ज़बरदस्त ऑप्शन है एज ए अगर आप इंजीनियर बनना चाहते हो तो, क्योंकि डायरेक्ट Indian Army और नेवी में आपको एक सिक्योर जॉब मिलेगी, बीटेक भी उनके द्वारा करवाई जाएगी, कोई भी खर्चा जिस दिन से आपका सिलेक्शन होगा उस दिन से आपका नहीं लगेगा, उस दिन से आपको सैलरी मिलेगी, ठीक है। तो बहुत ही ज़बरदस्त ये वैकेंसीज है जिनका ध्यान अभी तक बहुत से कम लोगों का जाता है, लेकिन अगर आप ये ज्वाइन करते हो तो ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल DiGi IndiA को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you friends, thanks for watching this video.